bihar के kishanganj में सुबह सुबह bhukamp के jhatke महसूस किए गए। बता दें कि छः बज के संतावन मिनट पर ये जो झटके थे वो महसूस किए गए। हालांकि इस bhukamp की वजह से कोई भी जान माल की क्षति नहीं हुई है। आपको बता दें कि bihar के kishanganj में सुबह सुबह bhukamp से धरती कांप उठी। bhukamp के का केंद्र सिक्किम में बताया जा रहा है। bhukamp की तीव्रता रिक्टर स्केल पैमाने पर चार दशमलव चार मापी गई है। bhukamp के झटके महसूस होने के बाद लोग घरों से बाहर निकल आए। कुछ देर के लिए लोगों के बीच अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला। bhukamp महसूस होने के बाद स्थानीय लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। कुछ देर के लिए दोबारा bhukamp आने की आशंका के बीच लोग डरे सहमे दिखे। इस बीच तीव्रता कम होने के कारण कई लोगों को इसका एहसास नहीं हुआ। धरती डोलने से किसी जान माल के नुकसान की खबर नहीं है। ऐसे में आपको बता दें कि पृथ्वी चार परतों से बनी हुई है। पचास किलोमीटर की इस मोटी परत के अंदर सात प्लेट्स होते हैं जो बिना रुके घूमती रहती है। एक्सपर्ट्स की माने तो जब यह प्लेट ज़्यादा हिलने लगती है तो bhukamp के झटके महसूस होते हैं। आपको बता दें कि bhukamp की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। bhukamp को रिक्टर मैग्नीट्यूड स्केल यानी एक से नौ के बीच मापा जाता है। जब bhukamp आता है और धरती के अंदर से जो ऊर्जा की तरंगें निकलती है उसकी तीव्रता को रिक्टर स्केल पर मापा जाता है। इन्हीं तरंगों के कारण लोग कंपन महसूस करते हैं। ऐसे में दो दशमलव पाँच से पाँच दशमलव चार तीव्रता वाला bhukamp माइनर कैटेगरी में आता है। इसमें हल्का कंपन होता है। पाँच दशमलव पाँच से छः हल्का खतरनाक होता है। इसमें कम नुकसान होता है। छः से सात तीव्रता रही तो यह खतरनाक bhukamp होता है। वही सात से सात दशमलव नौ बहुत ज़्यादा खतरनाक माना जाता है, इमारत गिर सकती है। इससे ज़्यादा आठ से नौ में तबाही मचाने वाला bhukamp होता है। समुद्र के नज़दीक वाले इलाके में सुनामी आ जाती है, ये ज़्यादा खतरनाक होता है। तो ऐसे में बता दें कि आज bihar के kishanganj में जो है वो आज सुबह सुबह छः बज के संतावन मिनट पर bhukamp के झटके महसूस किए गए। जिले के कई इलाकों में इसका असर देखा गया। हालांकि अब तक bhukamp से जान माल की क्षति नहीं हुई है। आपको बता दें कि इसकी तीव्रता जो है वो चार दशमलव चार मापी गई है। bhukamp के झटके महसूस होने के बाद लोगों में अफरा तफरी का माहौल हो गया। लोग अपने जान बचाते हुए अपने घर से बाहर निकले, जहां खुला जो इलाका था वहां पे पहुंचे, जहां लोगों के बीच जो है अफरा तफरी का माहौल हो गया। लेकिन बता दें कि किसी भी तरह की कोई क्षति नहीं पहुंची है। bhukamp महसूस होने के बाद ही स्थानीय लोग अपने घरों से बाहर निकल आए हैं। कुछ देर के लिए दोबारा bhukamp आने की आशंका के बीच लोग डरे सहमे लगे और लगातार जिस तरीके से कहीं ना कहीं आसपास के इलाकों में भी bhukamp के झटके महसूस किए गए हैं। ऐसे में आपको बता दें कि लगातार जिस तरीके से कहीं ना कहीं भूकंप जो है वो काफ़ी भयावह स्थिति रूप ले लेता है। अगर कम जो है तीव्रता में आई है तब तो ठीक रहता है, लेकिन तीव्रता जिसकी ज़्यादा होती है तो काफ़ी ज़्यादा लोगों में जो है डर भय पैदा हो जाता है। तो ऐसे में आपको बता दें कि एक बार फिर से कि बिहार के kishanganj में जो है आज भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं।